हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही है। बच्चों क्लास 12th chemistry की बात करें हम, 12th chemistry में हम यहाँ पे जो क्वेश्चन ला रहे हैं, ऐसे बच्चे जो बिल्कुल पढ़ाई नहीं करते हैं और केवल मोस्ट क्वेश्चन पर टिके रहते हैं। हालांकि सभी को ये क्वेश्चन तैयार करना ही है, लेकिन जो कुछ भी नहीं पढ़ता है वो इतना यदि पढ़ के जाए तो आप अच्छे नंबर ला सकते हो। ये तो नहीं कह सकता कि भाई आप 70 में 70 लाओगे, लेकिन भाई 70 में 70 नंबर तो आ ही नहीं सकते क्वेश्चन बस पढ़ने से। क्यों? क्योंकि आपका 28 नंबर का तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आ जाएगा, सही है कि नहीं? तो ये आ ही नहीं सकता। इसलिए चैप्टर जो है आज का बच्चों 1 से 5 तक सुपर फास्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर जो भी बच्चा यदि नया है चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। हम आप लोगों के लिए निरंतर क्लास प्रोवाइड कराते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसके पहले पढ़ाई किए होंगे बच्चों। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिएगा, पहला क्वेश्चन है राउल्ट का नियम लिखिए और गणितीय व्याख्या करना है। दूसरा क्वेश्चन है परासरण दाब मापने की बर्कले हार्टले विधि, क्वथनांक उन्नयन और हिमांक अवनमन का ग्राफी निरूपण है। चैप्टर 1 का है, जिस चैप्टर का नाम है विलयन। आदर्श अनादर्श विलयन। अनादर्श विलयन के दो प्रकार होते हैं, धनात्मक विचलनयुक्त विलयन और ऋणात्मक विचलनयुक्त विलयन में अंतर। स्थिर क्वाथी मिश्रण किसे कहते हैं, इसके प्रकार, ठीक है, मोलरता मोललता में अंतर, मोल प्रभाज पर टिप्पणी, अणुसंख्यक गुणधर्म किसे कहते हैं, बांड गुणांक पर टिप्पणी। तो ये हमारा चैप्टर 2 है, जिस चैप्टर का नाम है सॉल्यूशन अर्थात विलयन। यहां पर देखें विद्युत रसायन चैप्टर 2 है, विद्युत रसायन, मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड विभव या मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड से क्या समझते हैं, नर्नस्ट समीकरण, ठीक है, संक्षारण किसे कहते हैं, इसके बचाव, कोलरास का नियम तथा अनुप्रयोग, शुष्क सेल का सचित्र वर्णन, विद्युत रासायनिक सेल, फैराडे का नियम भी आप लोग क्वेश्चन में लिख लेना, फैराडे का नियम, तुल्यांकी चालकता व आणविक चालकता से आप क्या समझते हैं, सेल स्थिरांक किसे कहते हैं, विशिष्ट चालकता और सेल स्थिरांक में संबंध, विद्युत रासायनिक सेल, विद्युत अपघटनीय सेल में आपका अंतर, और एक आप लोग लिख लेंगे फैराडे का नियम। क्या बच्चों, फैराडे का नियम। इतना क्वेश्चन आपको तैयार करना है। भाई क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है, बोर्ड एग्जाम को भी आप टारगेट में रख सकते हैं, त्रैमासिक परीक्षा तो अभी है ही आपका फिलहाल, तो इन प्रश्नों को आप तैयार कर सकते हैं। इसके बाद हम चैप्टर 3 की बात करते हैं बच्चों। छद्म कोटि अभिक्रिया को उदाहरण से समझाना है, अभिक्रिया की कोटि को समझाइए तथा साथ में प्रकार है, अभिक्रिया की अणुसंख्यता तथा प्रकार है, शून्य कोटि के लिए अर्धायु काल का व्यंजक है, सक्रियण ऊर्जा और देहली ऊर्जा में क्या संबंध है, रासायनिक अभिक्रिया के दर को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है। इसके बाद बच्चों प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए व्यंजक तथा अर्धायु काल, शून्य कोटि के अभिक्रिया के लिए व्यंजक और अर्धायु काल, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए व्यंजक और अर्धायु काल, आर्हेनियस समीकरण, यहाँ पर ये अंतर कई बार पूछा गया है, ठीक है। अभिक्रिया की दर और दर स्थिरांक में अंतर, अभिक्रिया की कोटि और अणुसंख्यता में अंतर। इस चैप्टर में दो अंतर हैं, एक तो अभिक्रिया की कोटि और अणुसंख्यता में अंतर, दूसरा है अभिक्रिया की दर और दर स्थिरांक में अंतर।
शून्य कोटि के लिए व्यंजक, साथ में आप यहां पर लिख लें अर्ध आयु काल, अर्ध आयु काल के लिए व्यंजक। ओके बच्चों, इतने क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो एक दो क्वेश्चन बड़े हैं, बाकी सब छोटे छोटे क्वेश्चन है, इसलिए सभी प्रश्नों को तैयार कर लेना। फिर से मैं बता रहा हूं, दो अंतर यहाँ पे इस चैप्टर से है, अभिक्रिया की दर और दस स्थिरांक में अंतर, और एक आपका बच्चों अभिक्रिया की कोटि और अनुसंख्यता में अंतर। ये देखिए अभिक्रिया की अनुसंख्यता तथा प्रकार, वही चीज यदि आप अभिक्रिया की कोटि इन दोनों को पढ़ लेते हैं तो अंतर भी आपका तैयार हो जाएगा। तो चाहे क्वेश्चन भाई उस टॉपिक से आ सकता है, यदि अंतर आपसे बन रहा है तो उसी को भी आप लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप लोग इधर उधर भटकें। इसके बाद जो चैप्टर फोर है बच्चों, प्रश्न देखिएगा, डी और एफ ब्लॉक का एलिमेंट इसमें है। लेंथेनाइड संकुचन किसे कहते हैं, लेंथेनाइड संकुचन के प्रभाव, लेंथेनाइड एक्टिनाइड में अंतर, डी और एफ ब्लॉक में अंतर। जो ये अगला प्रश्न है बच्चों, द्विक लवण संकुल लवण, ये जो है अगले चैप्टर का है, द्विक लवण संकुल लवण, ठीक है। सबसे ज्यादा इस चैप्टर में डी ब्लॉक के तत्वों के भौतिक गुण पूछे जाते हैं, जैसे सी वन पॉजिटिव रंगहीन परंतु सी टू पॉजिटिव रंगीन होता है क्यों, संक्रमण तत्व परिवर्तित संयोजकता प्रदर्शित करते हैं क्यों, संक्रमण तत्व किसे कहते हैं समझाइए, जिंक कैडमियम पारा संक्रमण तत्व के गुण व्यक्त नहीं करते क्यों, टाइटेनियम को आश्चर्यजनक धातु कहा जाता है क्यों, टी आई ओ टू श्वेत है जबकि T I C L three बैंगनी है क्यों, <coughs> सॉरी संक्रमण धातुएं रंगीन आयन बनाते हैं क्यों, संक्रमण धातु अनुचुंबकीय गुण दर्शाते हैं क्यों, संक्रमण धातु अच्छे उत्प्रेरक होते हैं क्यों, आंतर संक्रमण तत्व किसे कहते हैं, संक्रमण धातु आसानी से मिश्र धातु बनाते हैं क्यों। यहां से मैं केवल मोस्ट क्वेश्चन ले रखा हूं, लगभग लगभग 25 क्वेश्चन है जिसमें से मैं 10 क्वेश्चन दिया हूं, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इन प्रश्नों को तैयार कर लेंगे। स्क्रीनशॉट ले लिया करो भाई, समय नहीं रहता कि भाई साहब हम आपको थोड़ा बहुत है ना अलग से स्क्रीनशॉट समय दें, जैसे जैसे हम बताते चल रहे हैं तो आप लोग उसका स्क्रीनशॉट ले लिया करो ऐसे प्रश्नों को। ओके, इतना प्रश्न तैयार करना ही पड़ेगा आपको। इसके बाद मैंने बोला था बच्चों उपसहसंयोजी यौगिक में द्विक लवण संकुल लवण, पिछले चैप्टर मैंने ऐड कर दिया था धोखे से, लेकिन इस चैप्टर का हमारा ये टॉपिक है। कीलेट लिगेंड बताना आपको, प्रभावकारी परमाणु संख्या क्या है, संयोजकता बंध सिद्धांत, जायसे लवण फेरोसिन पर टिप्पणी, बर्नर का उपसहसंयोजी सिद्धांत, समाव्यपता में तीन समाव्यपता भी त्रैमासिक के लिए तैयार कर लेना, बंधन समाव्यपता, आयनीकरण समाव्यपता, ज्यामितीय समाव्यपता। आईयूपीएसी नामनक्लेचर, इस चैप्टर में यदि आपसे आईयूपीएसी नामनक्लेचर बन रहा है तो खत्म कहानी, सब कुछ बन रहा है। यदि आईयूपीएसी नामकरण बन रहा है तो सब कुछ बन रहा है, भटकने की जरूरत तो नहीं है। उम्मीद करता हूं बच्चों आप लोग क्लियर कर लिए होंगे। इतने प्रश्न तैयार कर लेना, अभी फिलहाल त्रैमासिक के लिए है, और भी जो भी रहेगा बोर्ड एग्जाम के लिए वो तो टारगेट में हमारा हाई है। अर्धवार्षिक के पहले पहले सारा कोर्स कंप्लीट करना हमारा जवाबदारी है, बस आप लोग निश्चिंत होकर के पढ़ाई करते चलें। आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।